दोस्तों, आज बात करने जा रहे हैं एक महापुरुष की, जिनका नाम है डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी। दोस्तों, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के बारे में बताना चाहता हूं मैं आपको कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर क्या थे और उन्होंने कितना संघर्ष करने के बाद, परिस्थितियों का सामना करने के बाद और अपनी महत्तम ऊंचाई को छुआ। और देखिए, उन्होंने मानव जाति के लिए जो तरह तरह के लोग मतलब एक प्रकार से विवाद करते रहते हैं तरह तरह के लोग उनके ऊपर कमेंट्स करते रहते हैं, उनकी मूर्तियों को आए दिन तोड़ तोड़ दिया जाता है, खंडित कर दिया जाता है और तरह तरह के कमेंट्स उन पर किए जाते हैं। तो दोस्तों देखिए, उन लोगों का मुंह बंद हो जाएगा अगर वो भी बाबा साहब के बारे में समझेंगे, बाबा साहब के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों देखिए, वीडियो को पूरी जरूर देखें क्योंकि आपको ऐसा कुछ जरूर मिलेगा जो मैंने विभिन्न किताबों किताबों से पढ़ने के बाद प्राप्त करा है और वीडियो के माध्यम से आपको प्रदान करने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए, बाबा साहब संविधान निर्माता के साथ साथ एक अच्छे वकील थे, एक अच्छे प्रोफेसर थे प्रोफेसर थे, इतिहासविद थे, मानव वैज्ञानिक थे, शिक्षा शास्त्री थे, अर्थशास्त्री थे, संपादक थे। तो दोस्तों देखिए, इसी के साथ साथ उन्हें आधुनिक युग के मनु के नाम से भी जाना जाता है, आधुनिक युग के मनु के नाम से भी जाना जाता है। और जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी है 2000 मतलब तीन में 2003 में जब उसके तीन, क्या कह सकते हैं, जब 300 साल पूरे हो गए थे तो उन्होंने पूरी पूरे दुनिया के सबसे बेस्ट छात्रों का चयन करने के लिए एक समिति गठित की। तो बाबा साहब नंबर एक स्कॉलर रहे हैं वहां से, यानी कह सकते हैं कि 2015 में बराक ओबामा ने नंबर एक, यानी पूरी दुनिया का नंबर एक स्टूडेंट का खिताब बाबा साहब के नाम किया। और उन्होंने कहा है, क्या कहा है कि बाबा साहब जैसा विद्वान पुरुष अगर हमारे यहां पैदा होता तो हम जो है बाबा साहब के जन्मदिन को ज्ञान दिवस के रूप में मनाते। और इसी प्रकार ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जो लंदन में है, उन्होंने कहा है कि ऐसा व्यक्ति हमारे यहां पढ़कर गया है जिसने जाकर के भारत का संविधान बनाया और वहां के लोग उसके ऋणी रहेंगे। बाबा साहब सबसे पहले ये मानते थे कि सबसे पहले मैं शुरू में और अंत में भारतीय हूं। जिस धारा की बात आज चलती रहती है, धारा 370, बाबा साहब बिल्कुल इसके विरोध में थे। वो जानते थे क्या परिणाम होंगे, क्या दुष्परिणाम होंगे इस धारा के लगने के बाद, इसलिए वो इस धारा का समर्थन नहीं करते थे। उन्होंने देश को ही सर्वो सर्वोपरि माना, अपनी जनता को ही सर्वोपरि माना। उन्होंने सभी के लिए कुछ ना कुछ किया। ऐसा नहीं है कि उन्होंने जाति विशेष के लिए किया। लेकिन एक बात जरूर कहने की है कि अगर कोई व्यक्ति कमजोर है, उसे उठाने के लिए तो कुछ तो करना पड़ेगा। तो बाबा साहब ने भी वही किया। बाबा साहब ने जो कमजोर थे, जो दलित थे, जो पिछड़े थे, जो ऐसे थे जिन्हें समाज में जो है हे दृष्टि से देखा जाता था, उन्हें उठाने के लिए बहुत ही काम किया। और बाबा साहब का मैं मानता हूँ प्रत्येक व्यक्ति को ऋणी होना चाहिए, क्योंकि बाबा साहब ने जो कार्य किए हैं आज भी वर्तमान में हर एक व्यक्ति उसका लाभ लेता है। देखिए, बात कर लेते हैं आरबीआई। आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये बाबा साहब के प्रयासों की देन है। बाबा साहब ने एक किताब लिखी थी, the problem of the rupees its origin and its solution. इस किताब के आधार पर ही आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। आप समझ रहे होंगे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो लाभ है आप सभी लेते हैं, कोई एक पर्सनल, कोई व्यक्ति, कोई समुदाय या कोई कास्ट नहीं लेती, सभी व्यक्ति लेते हैं। और महिलाओं के लिए तो बाबा साहब ने इतना किया है कि जिसे कभी पैर की जूती के नाम से समझा जाता था, जो मनुवादी समाज था उसे पैर की जूती समझता था, बाबा साहब ने उनके लिए इतना किया है। हिंदू कोड बिल यानी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, उन्नीस सौ इक्यावन में बाबा साहब नेहरू कैबिनेट थे, वहां से इन्होंने इस्तीफा दे दिया, इस वजह से कि हिंदू कोड बिल के कुछ लोग विरोध में थे और बाबा साहब उसके समर्थन में थे। देखिए बाबा साहब क्या है Hindu code bill. Hindu code bill में देखिए जो माता पिता की जो संपत्ति होती है उसमें उसका अधिकार होना चाहिए, ये बाबा साहब कहते थे। और उसके जो उसका दत्तक पुत्र होता है उसके स्थान पर मतलब बेटी को ही लाभ मिलना चाहिए। मतलब तीन चार ऐसे लाभ थे जो मतलब जैसे विधवा बेटी हो गई या कह सकते हैं उसको कोई बेटा नहीं है जो उसका पिता है, तो बेटी का ही हक उस पर होना चाहिए संपत्ति पर। ये बाबा साहब की देन है। बाबा साहब ने प्रसव अवकाश यानी महिलाओं के लिए प्रसव अवकाश की व्यवस्था की, यानी जो आज बच्चे पैदा होने के बाद जो अवकाश मिलता है ये बाबा साहब की देन है। बाबा साहब ने मजदूरों के लिए इतना कुछ किया कि मानिए कि देखिए सबसे पहले मजदूरों का स्वास्थ्य बीमा कराया, मजदूरों के लिए कॉमन बीमा कराया और मजदूरों मजदूरों के लिए न्यूनतम वेतन निर्धारित किया, न्यूनतम समय निर्धारित किया। जैसे कि पहले चौदह घंटे की मजदूरी होती थी, बाबा साहब ने घटाने के बाद आठ घंटे किए। ये बाबा साहब की देन है। हर तबके का मजदूर बाबा साहब के बनाए नियमों का लाभ लेता है। और बाबा साहब ने ही मजदूर यानी न्यूनतम न्यूनतम मजदूरी निर्धारित की कि प्रत्येक मजदूर को इतनी मजदूरी मिलनी चाहिए। बाबा साहब ने एक ऐसा प्रत्येक एक ऐसा विधान बनाया जो प्रत्येक जिले में एक मतलब रोजगार दफ्तर होना चाहिए। बाबा साहब ने यह विधान बनाया कि एक मजदूर और मालक मालिक मिलकर के बैठक कर सकें। पहले मजदूर और मालिक सामने सामने मिलकर बैठक नहीं कर सकते थे। बाबा साहब ने कहा कि अगर मान लो किसी देश की शिक्षा को मैं आंकता हूं तो उस शिक्षा को, उस शिक्षा के स्तर को, उस समाज को मैं महिलाओं की शिक्षा से आंकता हूं। अगर किसी भी देश की महिलाएं महिलाएं शिक्षित होंगी, उच्च होंगी, उनकी सोच अच्छी होगी तो वो राष्ट्र उतना ही अच्छा होगा। बाबा साहब ने संविधान लिखने के बाद कहा था कि मैं संविधान की अच्छाइयां गिनाने नहीं आया हूं, लेकिन संविधान चाहे कितना भी बुरा क्यों ना हो, अच्छा साबित होगा अगर लोग मानने वाले अच्छे होंगे, और बुरा साबित होगा अगर संविधान को मानने वाले लोग बुरे होंगे। तो इसलिए देखिए बाबा साहब ने जो प्रयास किया तो वो व्यक्ति विशेष के लिए नहीं किया, सभी के लिए बाबा साहब ने किया।
देखिए, बाबा साहब के जो विचार हैं, उनकी जो लिखी हुई किताब है, केवल भारत ही नहीं मानता, दुनिया में काफी सारे ऐसे देश हैं जो बाबा साहब के विचारों को, बाबा साहब द्वारा लिखित किताबों को बहुत ही गहनता के साथ पढ़ते हैं, क्योंकि बाबा साहब के द्वारा जो किताब है वो समस्त मानव जाति के भलाई के लिए है। बाबा साहब ने किसी भी किताब में ऐसे शब्दों का यूज नहीं किया जो किसी भी व्यक्ति के, किसी भी समुदाय को ठेस पहुंचा सके। बाबा साहब के द्वारा बनाए गए संविधान को देखकर हमें गर्व होता है जब कोई विदेशी कहता है, नेपाल कहता है बाबा साहब के संविधान को देखकर कि भविष्य का अगर हमारा संविधान होगा तो बाबा साहब द्वारा लिखित संविधान के जैसा होगा, अर्थात भारत के संविधान जैसा होगा। और हमें गर्व होता है, हमें गर्व जब होता है जब नेल्सन मंडेला, यानी जिसे अफ्रीका का गांधी कहा जाता है, वो कहता है कि भारत से केवल दो चीजें लेने लायक है, वो है एक बाबा साहब डॉक्टर बी आर अंबेडकर और एक उनके द्वारा लिखित संविधान। हमें गर्व होता है जब कोई विदेशी अमरीकी अमरीकी राष्ट्रपति बराक ओबामा कहता है, क्या कहता है कि पूरी दुनिया में डॉक्टर बी आर अंबेडकर से पढ़ाकू व्यक्ति और पूरी दुनिया में डॉक्टर बी आर अंबेडकर जैसा व्यक्ति नहीं है, इनसे महान व्यक्ति अर्थात इतना टैलेंटेड व्यक्ति पूरी दुनिया में नहीं है। और इसी से उसने अपने यहाँ की यूनिवर्सिटी, यानी उन्होंने 300 साल यूनिवर्सिटी के पूरे होने पर उसका सर्वे कराया कि दुनिया में सबसे टैलेंटेड छात्र कौन है, उसमें से छह छात्रों का चयन हुआ और छह में से भी number one doctor B R Ambedkar थे। इसीलिए उन्हें सिंबल ऑफ नॉलेज के नाम से जाना जाता है। बराक ओबामा ने कोलंबिया यूनिवर्सिटी के मुख्य गेट पर यह लिखवाया है कि symbol of knowledge doctor B R Ambedkar, और बीचों बीच उनकी स्टेच्यू यानी जो प्रतिभा है वो स्थापित करी है। हम महानता से मतलब बाबा साहब के बारे में देखते हैं जब कोई विदेशी बाबा साहब के बारे में गर्व से कहता है और हम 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 भी गर्व महसूस करते हैं और गौरवान्वित होते हैं। जब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यानी जो लंदन है, लंदन के व्यक्ति जब कहते हैं कि हमारे यहाँ ऐसा व्यक्ति पढ़कर गया है जिसने भारत का संविधान लिखा है और भारत के संविधान लिखने के बाद वहां के लोगों पर उसने जो है एक ऐसा कार्य किया है जिसे वो सदा सदा के लिए उतार नहीं सकते। जाता है कि इतने पढ़ाकू व्यक्ति थे। बाबा साहब के जीवन से हमें बहुत सारी सीखें मिलती हैं। बाबा साहब इतने पढ़ाकू व्यक्ति थे कि जब वो पढ़ने के लिए लाइब्रेरी जाते थे तो आधा घंटा पहले जाते थे और आधा घंटा बाद में आते थे, और जब वो पढ़ के आते थे तो उनकी जेबें पर्चियों से भरी हुई होती थी, जिन्हें आज के जमाने में हम नोट्स कहते हैं। तो दोस्तों देखिए, कहा जाता है कि दुनिया में केवल दो ही व्यक्ति जीनियस माने गए हैं, एक नंबर एक पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर और नंबर दो पर अल्बर्ट आइंस्टीन, यानी जिसने सापेक्षता का सिद्धांत दिया। उससे भी अधिक किताबें किताबें लिखी, जैसे annihilation of caste, the problem its origin and solution, और the caste in India, thoughts on Pakistan, Pakistan और Partition of India और Buddha and his Dhamma, Buddha and Karl Marx, Pali grammar, the dictionary of Pali Pali language. तो ऐसी ही सैकड़ों किताबें बाबा साहब ने लिखी हैं और बाबा साहब ने दस साक्ष्य साक्ष्य ज्ञापन लिखे, दस से भी ज़्यादा साक्ष्य और ज्ञापन लिखे और बाबा साहब ने दस अनुसंधान और दस्तावेज़ लिखे। बाबा साहब ने दस प्रस्तावना और क्या ना क्या कह सकते हैं, भविष्यवाणियां लिखी हैं। देखिए वो व्यक्ति कितना माइंडेड रहा होगा कि भविष्य की आने वाली घटनाओं के बारे में भी उसने पहले ही लिख चुका है कि मतलब इसमें ये संशोधन हो सकता है, ये बदलाव हो सकता है। उस व्यक्ति की कल्पना कीजिए कि वह व्यक्ति कितना माइंडेड रहा होगा कि आज भी कुछ व्यक्ति उससे नफरत करते हैं, उसकी मूर्तियों से नफरत करते हैं, उसकी प्रतिभाओं से नफरत करते हैं, उन्हें खंडित किया जाता है, उन्हें तोड़ा जाता है और तरह तरह के कमेंट्स उस पर किए जाते हैं। दो कोड़ी के लोग जिन्हें पढ़ना तक नहीं आता वो बाबा साहब पर कमेंट करते हैं, क्योंकि बाबा साहब ऐसे व्यक्ति थे जिनके पास पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा डिग्रियाँ थी। उनके पास बत्तीस डिग्रियाँ थी और ग्यारह भाषाओं के ज्ञाता थे, अर्थात ग्यारह भाषाओं को जानते थे। और देखिए दो कोड़ी के लोग उनके ऊपर कमेंट्स करते हैं, उनके उनके बारे में तरह तरह के कमेंट्स करते हैं और ये तो मानिए कमेंट्स तो करते ही हैं, उनकी उनकी मूर्ति तक से नफरत है। अब कल्पना कीजिए कि उस व्यक्ति ने उस समय कैसे संघर्ष किया होगा, अकेले व्यक्ति ने कैसे संघर्ष किया होगा और किस तरह से मतलब अपने समाज को, अपनी कह सकते हैं जो पिछड़े दबे कुचले लोग थे, जो महिलाएँ थी, जो श्रमिक थे, जो किसान थे, उनके लिए मतलब कितना संघर्ष किया होगा और जब जाके उन्हें अधिकार बाबा साहब ने दिलाए। बाबा साहब एक ऐसे व्यक्ति थे कि जो देश को सर्वोपरि मानते थे, देश को ही उन्होंने कहा भी है कि मैं पहले और अंत में भारतीय हूं, मैं पहले और अंत में भारतीय हूं। बाबा साहब ये कहते थे कि शिक्षा शेरनी का दूध है, कि शिक्षा शेरनी का दूध है, जो पिएगा दहाड़ेगा। इसलिए मेरा सभी से गुजारिश है, मेरा सभी से कहना है कि आपको अधिक से अधिक शिक्षित होने की जरूरत है, आपको अधिक से अधिक पढ़ने की जरूरत है। अगर बाबा साहब के बारे में, बाबा साहब के विचारों को आप पढ़ते हो, बाबा साहब की किताबों को आप पढ़ते हो, बाबा साहब के बारे में आप पढ़ते हो, तो आपको रियलिटी पता चलेगा कि बाबा साहब ने किसके लिए क्या किया। बाबा साहब ने कभी भी भेदभाव नहीं किया। बाबा साहब ने उन लोगों को जो कभी बहुत ही हे दृष्टि से देखे जाते थे, बहुत ही तिरस्कृत होते थे, बड़ा ही मतलब यहाँ तक कि उन्हें जो है मतलब एक सामान्य जगह पर पानी नहीं पिए, तालाब पर पानी नहीं दिया जाता था और जो मतलब कह सकते हैं कि मंदिरों में घुसने नहीं दिया जाता था। तो बाबा साहब की देन है कि आज हम स्वतंत्र रूप से घूम रहे हैं। बाबा साहब की देन है कि आज हम मंदिरों में चले जाते हैं, कोई हमारी रोक टोक नहीं है। और बाबा साहब की देन है कि आज हमें समानता का अधिकार प्राप्त है। अगर देखिए आपको नॉलेज वास्तव में बाबा साहब के बारे में प्राप्त करनी है तो बाबा साहब के विचारों को, बाबा साहब की किताबों को और बाबा साहब के बताए रास्ते पर ही आपको चलना होगा। क्योंकि बाबा साहब के सपनों का जो भारत है वो अगर उसके अनुसार हमारा देश चलता तो निश्चित रूप से आज विकसित देश की श्रेणी में हमारा देश होता। कहीं ना कहीं हमारी कमी रहती है, क्योंकि हमारा जो देश है जात पात, ऊंच नीच, भेदभाव और आज भी छुआछूत की चरम सीमा सीमाओं पर पहुँचा हुआ है। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ मतलब इन पर ध्यान नहीं दिया जाता क्योंकि वहाँ का शैक्षिक स्तर ऊँचा है। बाबा साहब भी कहते थे कि शिक्षा एक ऐसा हथियार है जो असमानता की दीवार को नष्ट करने के लिए पर्याप्त है। यानी तो शिक्षित हमें होना ज़रूरी है। जब शिक्षित हम होंगे तो तभी हम इन चीज़ों का मुकाबला कर सकते हैं। बाबा साहब ने किस प्रकार से मतलब अपने जीवन को काटा, उनका किस परिस्थितियों में जन्म हुआ, किस परिस्थितियों में उनका लालन पालन हुआ, किस तरह से उन्होंने तिरस्कार और अवहेलना और तरह तरह दुत्कार का सामना किया, लेकिन फिर भी ऐसा व्यक्ति जो एक गरीब तबके से पैदा हुआ और पैदा होने के बाद में महत्तम ऊंचाई पर पहुँचा, हर विपरीत परिस्थिति का सामना किया, तो बाबा साहब का जो जीवन है, बाबा साहब के जो विचार हैं, हमें विपरीत परिस्थितियों से लड़ना सिखाते हैं, विपरीत परिस्थितियों से संघर्ष करना सिखाते हैं। बाबा साहब के विचार हमें सत्य बोलना सिखाते हैं, बाबा साहब के विचार हमें ईमानदारी सिखाते हैं, बाबा साहब के विचार हमें कर्तव्यनिष्ठ बनाना चाहते हैं, बाबा साहब के विचार हमें शिक्षित होना सिखाते हैं और बाबा साहब जो हमें कहता था हमें त्याग करना सिखाते हैं। बाबा साहब के बारे में जितना कुछ कहा जाए कम ही कम है, क्योंकि देखिए कुछ विचार ऐसे हैं कि अगर मान लो मैं बताता भी रहूँ तो निश्चित रूप से बाबा साहब के बारे में आप पूरा नहीं कर पाएँगे। बाबा साहब के अगर मान लो पैसे की बात करें तो एक क्या थे, एक विधिवेत्ता थे, यानी कह सकते हैं कानून के ज्ञाता थे, एक लेखक थे, संपादक थे, अर्थशास्त्री थे, समाजशास्त्री थे, समाज सुधारक थे, इतिहासविद थे, मानव वैज्ञानिक थे, यानी इतने कुछ थे वो। और देखिए कितना मतलब टैलेंटेड व्यक्ति रहा होगा जो इतनी चीजों के बारे में जानता था। और उनका जो व्यवसाय था वो था प्रोफेसर थे, वो वकील थे और राजनीतिज्ञ थे, यानी इस काम को वो करते थे, लेकिन उनके जो क्वालिटी थी इतनी थी कि शायद ही पूरी दुनिया में कोई हो। बाबा साहब के बारे में कहा जाता है कि बाबा साहब के पास सबसे बड़ी पर्सनल लाइब्रेरी उनके पास थी। उस समय भी उनकी लाइब्रेरी में पचास हजार किताबें थी, पचास हजार किताबें। तो दोस्तों देखिए कि बाबा साहब ने किताबों के बल पर, ज्ञान के बल पर ही इस दुनिया को बदलने का पूरा प्रयास किया और दुनिया में इतना परिवर्तन कर गए कि आज भी कुछ लोगों को बाबा साहब से नफरत होती है, बाबा साहब के विचारों से नफरत होती है, बाबा साहब के जो मिशन है उससे नफरत होती है और बाबा साहब की जो किताबें हैं उनसे नफरत होती है। क्योंकि मैं देखता हूं एक बाबा साहब ने कहा कि एक अच्छा इतिहासकार या एक लेखक को निष्पक्ष रूप से लिखना चाहिए। मैं देखता हूं, जब मैं पढ़ता हूं तो कुछ किताबों को, कुछ लेखकों को मैं देखता हूं कि उसमें भी मुझे पक्षपात दिखाई देता, भेदभाव दिखाई देता है, क्योंकि बाबा साहब ने इतना कुछ किया। बाबा साहब के विचार हमें कुछ किताबों में ही मिलते हैं जो पर्सनली ज्यादातर किताबें हैं, लेकिन ज्यादातर किताबों में उनके विचारों को नहीं लिखा जाता, क्योंकि आज भी लोगों के मन में एक तुच्छ मानसिकता भरी हुई है, एक तुच्छ सोच भरी हुई है, एक जातिवादी सोच भरी हुई है, एक छुआछूत वाली सोच भरी हुई है। और बाबा साहब किसी के आगे झुके नहीं, बाबा साहब किसी के किसी के लिए बिके नहीं, बाबा साहब ने कभी सौदा नहीं किया और बाबा साहब ने सभी को समानता का अधिकार दिलाने के लिए अपना सब कुछ सब कुछ न्योछावर कर दिया। यहाँ तक कि देखिए, अपनी माता को खो दिया, अपने पिताजी को खो दिया, अपने भाई को खो दिया, अपनी बहनों को खो दिया और अपनी पुत्रों को खो दिया, अपनी पत्नी को खो दिया। लेकिन उस व्यक्ति ने कभी भी चैन की नींद नहीं ली कि उसे पता था कि जो दबे कुचले लोग हैं, जो मेरा समाज है, ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें तिरस्कार की दृष्टि से देखा जाता, जिसे दुत्कार ही मिलती है, उन व्यक्तियों के लिए बाबा साहब ने अपना सब कुछ जीवन न्योछावर कर दिया। और यहाँ तक कि बाबा साहब कहते थे कि मैं जो हूँ दुनिया के लिए, यानी कि या तो ऐसा कर जाओ जो दूसरा लिख सके, या तो ऐसा कर जाओ जो दूसरा लिख सके, या फिर ऐसा लिख जाओ जो दूसरा पढ़ सके। ये बाबा साहब कहते थे। तो दोस्तों देखिए, बाबा साहब ये भी कहते थे कि जो व्यक्ति अपना इतिहास नहीं जानता वो इतिहास बना नहीं सकता। इसलिए जरूरी है दोस्तों हमें सबसे पहले पढ़ने की, बाबा साहब को समझने की, बाबा साहब की किताबें पढ़ने की और ज्ञान इकट्ठा करने की, क्योंकि जब तक हम अपना इतिहास नहीं समझ सकते, जब तक हम अपना इतिहास पढ़ नहीं सकते, तब तक हम इतिहास बना नहीं सकते। क्योंकि दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक इतिहास पढ़ते हैं और एक, एक वे होते हैं जो इतिहास बनाते हैं। तो दोस्तों हमें केवल पढ़ने वाला नहीं बनना है, हमें वो बनना है जो इतिहास बना सके। तो दोस्तों बाबा साहब ऐसे ही प्रकांड विद्वान थे जिनके आगे दुनिया के बड़े-बड़े प्रकांड विद्वान भी नतमस्तक होते हैं। बाबा साहब ने प्रत्येक तबके के लिए सब कुछ किया। बाबा साहब ने प्रत्येक जाति, समुदाय, वर्ग के लिए काम किया। बाबा साहब ने महिलाओं के लिए इतना कुछ किया जिन्हें मतलब कभी बहुत ही हे दृष्टि से देखा जाता था। बाबा साहब के विचारों को पूरी दुनिया लाइक करती है, लेकिन एक दुर्भाग्य की बात यही है कि भारत में पैदा होने के बावजूद भी बाबा साहब के विचारों को कम वरीयता दी जाती है, क्योंकि यहाँ के जो लोग हैं उनकी मानसिकता ऐसी है, तुच्छ श्रेणी की मानसिकता है, आज भी जातिवादी श्रेणी की मानसिकता उनके अंदर भरी हुई है। इसलिए वो जो है बाबा साहब के विचारों को बहुत कम अहमियत देते हैं, बाबा साहब के विचारों को बहुत कम लाइक करते हैं। लेकिन रियली बात बता दूं कि बाबा साहब को जिसने भी पढ़ लिया, बाबा साहब के विचारों को जिसने भी पढ़ लिया, वो निश्चित रूप से एक महान व्यक्ति बनेगा, क्योंकि बाबा साहब ने जिन परिस्थितियों का सामना करते हुए मतलब रहने की सीख मिलती है। देखिए, एक बहुत बड़ी घटना मैं आपको बताता हूं, इससे अंदाजा हो जाएगा कि बाबा साहब कितने प्रकांड विद्वान रहे होंगे। बाबा साहब ने जब बौद्ध धर्म अपनाया था 14 अक्टूबर 1956 को, तो पहले दिन उनके साथ 5 लाख व्यक्तियों ने बौद्ध धर्म स्वीकार किया था, यानी हिंदू धर्म से बौद्ध धर्म में रूपांतरित हो गए थे। और दूसरे दिन 3 लाख लोगों ने और तीसरे दिन 2 लाख लोगों ने, अर्थात मात्र 3 दिन में 10 लाख लोगों ने धर्म परिवर्तन किया था बाबा साहब के लिए। और बाबा साहब का जब देवावसान हुआ, अर्थात जब वो स्वर्ग सिधार गए कहा जाता है, तो कहा जाता है कि दुनिया की सबसे बड़ी जो सो तो बाबा साहब के हुए थे, क्योंकि बाबा साहब के अंतिम संस्कार में तीन लाख चौरासी हजार लोग इकट्ठे हुए थे। अभी तक पूरी दुनिया में इतने व्यक्ति किसी के भी अंतिम संस्कार में उपस्थित नहीं हुए। इसी बात से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि वह व्यक्ति कितना प्रकांड विद्वान रहा होगा, वह व्यक्ति कितना टैलेंटेड रहा होगा कि जिसके विचारों को आज भी मतलब पूरी दुनिया में वरीयता दी जाती है। और जब पूरी दुनिया वरीयता देती है तो हमारा सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है कि बाबा साहब हमारे यहाँ पैदा हुए थे और बाबा साहब ऐसा कर गए कि जिसके बल पर हमारा भी दुनिया में नाम है। होती है उन पर भी काम किया, रिहंद घाटी परियोजना पर काम किया, दामोदर घाटी परियोजना पर काम किया और कोसी परियोजना पर काम किया, महानदी परियोजना पर काम किया। उन्होंने जो है मतलब इसे शुरुआत किया। ऐसा मानिए कि उसमें बहुत ही अहम योगदान बाबा साहब का रहा है। बाबा साहब ने तीन पार्टियों का गठन किया, शेड्यूल कास्ट फेडरेशन पार्टी एक, दूसरी स्वतंत्र लेबर पार्टी, तीसरी भारतीय रिपब्लिक पार्टी। और दोस्तों उन्होंने तीन सामाजिक संगठनों का निर्माण किया। कौन कौन से सामाजिक संगठन थे? देखिए, एक था <clears throat> बहिष्कृत हितकारिणी सभा, दूसरा था समता समता सैनिक दल और तीसरा था हमारा मूक नायक। और देखिए बाबा साहब ने तीन शैक्षिक संगठनों का भी निर्माण किया। वो कौन से थे? Depressed classes education of the Bombay schedule caste improvement trust और तीसरा था the people education society, the people education society. यानी बाबा साहब ने इन संगठनों का निर्माण किया। और बाबा साहब ने यानी बाबा साहब ऐसे व्यक्ति रहे हैं जिन्होंने अर्थशास्त्र में विदेशी डिग्री सबसे पहले प्राप्त करी, यानी बाबा साहब ने ही सबसे पहले विदेशी डिग्री प्राप्त करी। बाबा साहब कानून मंत्री रह चुके हैं, यानी कानून सबसे पहले वो कानून मंत्री थे, नेहरू कैबिनेट मिशन में वो कानून मंत्री थे। और दोस्तों देखिए बाबा साहब के बारे में थोड़ा सा मतलब उनका जो जन्म था उसके बारे में बता देता हूँ। जैसा कि आपको विदित तो हो गई, लेकिन एक बार दोबारा बता देता हूँ कि बाबा साहब 14 अप्रैल उन्नीस अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में इंदौर के मऊ छावनी में पैदा हुए थे। इनकी माता का नाम भीमाबाई और पिता का नाम रामजी सकपाल था। कहा जाता है कि इनके पिताजी अंग्रेजी सेना में सूबेदार थे सूबेदार थे और कहा जाता है कि कुछ दिन के बाद इन्हें निकाल दिया गया, यानी वहां से जो सूबेदार थे सूबेदार के पद से उन्हें निकाल दिया गया और फिर इनका जीवन बड़ा ही कठिन हो गया। दोस्तों देखिए जब सूबेदार होते हुए इनके साथ ऐसा सलूक किया जाता था तो एक सामान्य व्यक्ति के साथ कैसा सलूक किया जाता होगा ये आप खुद ही सोचिए। ये बाबा साहब ने इतनी कठिन कठिन समस्याओं का सामना किया, इतनी विपरीत परिस्थितियों का सामना किया और इतना मतलब समस्याओं का सामना करने के बावजूद भी इतने टैलेंटेड और प्रकांड विद्वान बने कि तू पूरी दुनिया में बाबा साहब का डंका बजता है। देखिए एक रूस रूस के रूस का जो राष्ट्रपति है वो अपने मतलब जहाँ वो बैठता है, यानी जो उसका हेड ऑफिस है कह सकते हैं, जहाँ वो बैठता है तो उसके जस्ट पीछे बाबा साहब की प्रतिभा बा, बाबा साहब की तस्वीर लगी हुई है। तो देखिए दूसरे देश कितना वरीयता देते हैं बाबा साहब को, लेकिन हमारा देश है कि हमारे देश तो जात पात में, ऊंच नीच के भेदभाव में, कास्टवाद में, और क्या कहते हैं छुआछूत में, और ये ऊंचा है, ये तुच्छ है, ये मैं बड़ा हूँ, ये श्रेष्ठ है, इस तरह से मतलब ऐसी मानसिकता के लोग हैं जो बाबा साहब के बारे में सोचते रहते हैं और बाबा साहब के बारे में कमेंट्स करते रहते हैं, बाबा साहब की मूर्तियों को खंडित करते रहते हैं। पता नहीं मिलता क्या है यार, मतलब जो सरकार है वो भी एक ठोस कदम नहीं उठा सकती, क्योंकि मैं देखता हूँ तरह तरह की ऐसी खबरें आती रहती हैं जिसमें बाबा साहब की मूर्तियों को खंडित किया जाता है, बाबा साहब की मूर्तियों को तोड़ दिया जाता है, बाबा साहब के लिए तरह तरह के कमेंट्स। एक जो संविधान निर्माता जिसके आधार पर पूरा देश चल रहा है, उस व्यक्ति के साथ में ऐसी ऐसे कमेंट्स आते हैं, यानी कोई भी सरकार इस पर ठोस कदम नहीं उठा पा रही है, तो ये हमें सोचने की जरूरत है। तो दोस्तों देखिए, मैं जो पिछड़ा वर्ग था, जो दलित वर्ग था, जो दबे कुचले लोग थे, उनके लिए देश और विदेश में निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की, अर्थात वो बिना पैसे दिए ही पढ़ सकते हैं, उसकी भरपाई सरकार करेगी। ये बाबा साहब की देन है। और बाबा साहब ने ही, बाबा साहब ही कहते थे कि जीवन लंबा नहीं महान होना चाहिए, कि जीवन लंबा नहीं महान हो, कि हम पैदा गरीबी में हुए हैं, ये हमारी बस की बात नहीं, लेकिन अगर हम गरीब मरते हैं तो ये हमारी बस की बात है। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर तुम गरीब पैदा हुए तो तुम्हारे बस की बात नहीं, लेकिन अगर मान लो तुम गरीब मरते हो तो ये तुम्हारे बस की बात है, क्योंकि आपने उस जैसा कार्य नहीं किया जिसके आपकी गरीबी मिट सके। मिलता हूं दोस्तों अगली वीडियो में इससे भी अच्छी वीडियो लेकर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय संविधान, जय भीम।